IAS versus IPS आजाद भारत में IS की स्थापना हुई 1950 में वही IPS की स्थापना हुई 1948 में IS हो चाई IPS दोनों के लिए आपको क्रेक करना होगा UPSC देखे हर साल 180 केंडिडेट्स को IS के लिए सेलेक्ट किया जाता है वही IPS के लिए हर साल 1500 को सेलेक्ट किया जाता है सेलेक्शन के बाद IS के ट्रेनिंग होती है दो साल की वही IPS की धाई साल की IPS की ओफिशिल यूनिफॉर्म होती है लेकिन IS की कोई ओफिशिल यूनिफॉर्म नहीं होती IS Public Administration देखता है वही IPS Crime Prevention देखता है IS की शेलरी ज्यादा पाउर भी IPS से ज्यादा तो दो पॉइंट और IS को वहीं UPSC Experiment की पहली चोज होती है IS Score 43 and the winner is IS